Hi students, आपका स्वागत है Parmar classes for physics में। और आज हम एक और बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए एक नई video लेके तैयार हैं और इसमें सब छोटे-छोटे प्रश्नों को हमने इकट्ठा किया है। जैसा कि बच्चों की डिमांड थी, सर छोटे प्रश्नों को भी इकट्ठा कीजिए। तो बच्चों ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो कि आपको पेपर में काफ़ी संख्या में मिलेंगे। तो बच्चों पहला जो प्रश्न है वो बोल रहा है कि एक बिलगित गोले के विभव वी और आवेश क्यू में लेखा चित्र दर्शाया गया है, गोले की धारिता क्या होगी। तो बच्चों इस टाइप के प्रश्न कैसे करेंगे, तो धारिता का सूत्र होता है C बराबर Q upon V। ठीक है बच्चों, तो पहले धारिता का सूत्र लिख लो, C बराबर Q बटे V। अब बच्चों इस जो त्रिभुज बन रहा है, अगर इस त्रिभुज में ये भुजा वोल्टेज की है तो ये भुजा भी वोल्टेज की होगी। थीटा के सामने की भुजा होती है लंब, और जो 90 डिग्री एंगल है इसके सामने की भुजा होती है कर्ण, और ये है आधार। तो बच्चों जो आधार तो Q है, आधार कौन है Q, और लंब कौन है V। तो बच्चों आधार बटे लंब कौन होता है, तो आधार बटे लंब होता है कॉट थीटा। अगर इस त्रिभुज में जाकर हम कॉट थीटा निकालेंगे तो उसकी वैल्यू आएगी, आधार हो गया Q और लंब हो गया V, और जब हम समीकरण एक को दो के बराबर करेंगे तो C बराबर कॉट थीटा। तो धारिता किससे निकल के आएगी, <clears throat> cot theta से। अगर यहाँ B और Q के मान चेंज कर दे, यहाँ पर तो Q कर दे और यहाँ पर V कर दे, तो ये जो धारिता होगी ना बच्चों वो C बराबर tan theta के बराबर होगी। तो ठीक है बच्चों, तो इस टाइप के प्रश्न को इस तरीके से हमें करना है। विभवमापी में प्रयुक्त तार के पदार्थ का प्रतिरोध ताप गुणांक होना चाहिए। बच्चों विभवमापी के अंदर हम मिश्र धातु के तार का उपयोग करते हैं क्योंकि इसका प्रतिरोध ताप गुणांक बहुत ही कम, बहुत ही कम नगण्य होना चाहिए। और विभवमापी क्या होती है कि आदर्श वोल्ट मीटर है, तो इसलिए इस स्थिति में इसका होना चाहिए शून्य, जिससे जैसे ही तार गर्म होगा तो उसके प्रतिरोध में वृद्धि नहीं होगी और रीडिंग भी बिल्कुल सही आएगी। अगला प्रश्न है बच्चों, अर्धचालकों में चालन होता है एकल ध्रुवी, द्विध्रुवीय, त्रिध्रुवीय और अध्रुवीय। तो बच्चों जो अर्धचालक होते हैं उनमें जो चालन होता है द्विध्रुवीय होता है, क्योंकि अर्धचालकों में जो धारा प्रवाहित होती है एक तो इलेक्ट्रॉनों के कारण होती है और एक होल के कारण होती है, इसीलिए इसे बोलते हैं द्विध्रुवीय। प्रश्न नंबर चार है कि एक धातु का कार्यफलन 1.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, तो किस ऊर्जा वाले आपतित प्रकाश से दी गई धातु तल से कोई फोटो इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन नहीं होगा। बच्चों कार्य फलन का मतलब यह कि कोई भी धातु है, अगर इसमें से इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालना है तो कम से कम, कम से कम हमें इसे 1.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा देनी होगी, तभी ये इलेक्ट्रॉन इससे बाहर निकलेगा। तो देखो बच्चों, 2.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा देने पर भी बाहर निकल जाएगा, 1.6, 1.8, लेकिन जो 1.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट अगर हम इतनी ऊर्जा का प्रकाश डालेंगे तो ये इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं निकलेगा। अगला प्रश्न है, परमाणु रिएक्टर में होने वाली न्यूक्लीय श्रृंखला अभिक्रिया के लिए पुनरुत्पादन गुणांक कितना होता है? तो बच्चों इसका आंसर होता है 1। अगला प्रश्न है कि दिए हुए परिपथ में एक्स तथा वाई के मध्य तुल्य प्रतिरोध क्या होगा? तो बच्चों ये एक व्हीटस्टोन ब्रिज है। अब व्हीटस्टोन ब्रिज में क्या होता है, ये पी प्रतिरोध है, ये क्यू है और ये आर है और ये एस है। और जब बच्चों व्हीटस्टोन ब्रिज संतुलन की अवस्था में होता है तो पी बटे क्यू का अनुपात आर बटे एस के बराबर होना चाहिए। तो यहाँ पर चेक करेंगे कि ये व्हीटस्टोन ब्रिज संतुलन की अवस्था में है क्या नहीं, तो बीस अपॉन बीस बराबर बीस अपॉन बीस, तो ये अनुपात बराबर आ रहा है। तो बच्चों जब व्हीटस्टोन ब्रिज संतुलन की अवस्था में होता है, जैसे यहाँ पर हो गया, तो इसके ये इस पॉइंट और इस पॉइंट का विभव बराबर होता है। इस स्थिति में इस बीच वाले प्रतिरोध में कोई भी धारा प्रवाहित नहीं होती है और इसको हम हटा देते हैं। अब बच्चों देखो पी और क्यू दोनों श्रेणी क्रम में जुड़े हैं, तो श्रेणी क्रम का प्रतिरोध निकाल लेंगे कि आर डैश बराबर R one plus R two, मतलब बीस प्लस बीस बराबर चालीस ओम, समीकरण नंबर एक। और ऐसे ही आर और एस ये दोनों श्रेणी क्रम में जुड़े होते हैं। जब हमने इसका डेरिवेशन किया था तो पी और क्यू को श्रेणी क्रम में जोड़ा था, आर और एस को श्रेणी क्रम में जोड़ा था, फिर इन दोनों को आपस में समांतर क्रम में जोड़ा था। तो आर डबल डैश बराबर आर प्लस एस कर सकते हैं अपन यहाँ पर आर प्लस एस, तो बीस प्लस बीस बराबर चालीस ओम। ठीक है बच्चों, तो इन दोनों का योग हो गया चालीस ओम, इन दोनों का योग चालीस ओम, और ये दोनों कैसे हो जाएंगे आपस में समांतर क्रम में, तो जब इसको हल करेंगे ना तो एक बटे आर बराबर एक बटे चालीस प्लस एक बटे चालीस, तो इसका आंसर आएगा बच्चों बीस ओम। तो कभी भी अगर एक जैसे प्रतिरोध, जैसे कि बीस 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 बीस, चारों की चारों प्रतिरोध अगर एक जैसे हैं और व्हीटस्टोन ब्रिज में है तो इसका उत्तर भी बीस आएगा। अगर यहाँ आर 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 होती तो इसका आंसर आर आता। ठीक है बच्चों, अब देखते हैं नेज अर्धचालकों की क्रिस्टलीय संरचना कैसी होती है। तो बच्चों जो नेज अर्धचालक होते हैं ये कार्बन के समूह के सदस्य हैं, कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम।
ठीक है बच्चों, और कार्बन, ये सब चतुसंयोजी होते हैं। इनकी जो संरचना होती है वो होती है सम चतुष्क फलकीय। कार्बन की होती है ना, वही सिलिकॉन और जर्मेनियम की होगी। तो नैज अर्धचालक जो सिलिकॉन जर्मेनियम होती हैं, इनकी संरचना समचतुष्क फलकीय होती है। अगला प्रश्न, एल स्वप्रेरकत्व कुंडली में संग्रहित चुंबकीय ऊर्जा का सूत्र लिखिए जबकि इसमें आई नॉट धारा प्रवाहित होती है। तो बच्चों कुंडली में जो संचित ऊर्जा होती है उसका सूत्र होता है यू बराबर एक बटे दो एल आई स्क्वायर। अगर धारा आई नॉट है तो यहाँ आई नॉट लिख देंगे। अगला प्रश्न, ऐसे दो पदार्थों के नाम लिखिए जिनकी प्रतिरोधकता ताप बढ़ाने पर घटती है। तो बच्चों ऐसे पदार्थ अर्धचालक होते हैं, इनका प्रतिरोध ताप या प्रतिरोधकता ताप बढ़ाने पर घटती है। और ऐसे दो पदार्थों के नाम हम लिख देंगे, एक तो सिलिकॉन, सिलिकॉन एसआई, और दूसरा होता है जर्मेनियम। तो बच्चों ये दोनों जो अर्धचालक हैं सिलिकॉन और जर्मेनियम, इनका अगर हम ताप बढ़ाएंगे तो इनका प्रतिरोध घट जाएगा। और ऐसे पदार्थ, फिर देखो बच्चों यही प्रश्न दोबारा से है, उन दो पदार्थों के नाम लिखिए जिनका प्रतिरोध ताप गुणांक अल्फा ऋणात्मक होता है। तो बच्चों प्रतिरोध ताप गुणांक अल्फा ऋणात्मक तब होता है अगर हम किसी तार का, किसी पदार्थ का ताप बढ़ाएं और उसका प्रतिरोध घट जाए तो उसका प्रतिरोध ताप गुणांक अल्फा ऋणात्मक होता है। जैसे सिलिकॉन और जर्मेनियम, वापस से हम इसके आंसर में लिख देंगे सिलिकॉन और जर्मेनियम। और बच्चों अगर किसी का ताप बढ़ाने पर प्रतिरोध बढ़ जाता है तो उसका प्रतिरोध ताप गुणांक धनात्मक होता है। अगला प्रश्न है, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करने के दो स्रोत लिखिए। तो बच्चों चुंबकीय क्षेत्र, एक तो चुंबक के द्वारा जो छड़ चुंबक होती है, एक तो जो छड़ चुंबक होती है उसी के द्वारा चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, और दूसरा धारा, जब किसी चालक तार में धारा प्रवाहित की जाती है तो वो भी क्या करता है, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करता है। और धारा का मतलब क्या होता है, कोई भी गतिमान आवेश। तो दो स्रोत हैं, एक तो छड़ चुंबक और एक गतिमान आवेश, दोनों की दोनों विद्युत, अ, सॉरी चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करते हैं। अगला प्रश्न है, नाभिकीय बल की दो विशेषता लिखी है। बच्चों नाभिकीय बल की तो बहुत सारी विशेषता है। नाभिकीय बल प्रकृति का सर्वाधिक प्रबल बल है, ये हमेशा आकर्षण प्रकृति का होता है, ये आवेशों पर निर्भर नहीं करता है और यह लघु परासी बल है। तो ऐसी आपको कोई सी भी दो विशेषताएं इसकी लिखनी है।
अगला प्रश्न है, धातु तल से उत्सर्जित फोटो इलेक्ट्रॉनों की संख्या किस राशि के अनुक्रमानुपाती होती है? जब प्रकाश विद्युत प्रभावी घटना होती है बच्चों, तो धातु की सतह में से जो उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन होती हैं उनकी संख्या किस बात पर निर्भर करती है? तो धातु की सतह में से प्रति सेकंड उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो होती है वो निर्भर करती है आपतित प्रकाश की तीव्रता पर। अगर हम आपतित प्रकाश की तीव्रता बढ़ा देंगे तो धातु की सतह में से उत्सर्जित जो फोटो इलेक्ट्रॉन है या प्रकाश इलेक्ट्रॉन है उनकी संख्या बढ़ जाएगी। अगला प्रश्न बच्चों, किस द्रव्यमान संख्या के लिए प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा सर्वाधिक होती है? तो बच्चों हम जानते हैं, इसमें कई तरीके से पूछ सकता है, जैसे लोहा, जो आयरन होता है एफई, उस तत्व की प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा सर्वाधिक होती है, जिसका मान लगभग 8.8 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। आयरन का परमाणु क्रमांक 26 है और इसकी द्रव्यमान संख्या है 56। तो बच्चों यहाँ से चार तरीके से प्रश्न बन सकता है कि किस तत्व की प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा सर्वाधिक होती है, तो हम लिख देंगे आयरन। वो पूछा कितनी होती है, तो हम लिख देंगे 8.8 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इसीलिए यह प्रकृति में सर्वाधिक स्थायी तत्व, यह भी पूछा जाता है प्रकृति में सर्वाधिक स्थायी तत्व कौन है, तो हम लिखेंगे लोहा, क्योंकि इसकी प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा सबसे ज्यादा होती है। लेकिन यहाँ इसने पूछा है कि किस द्रव्यमान संख्या के लिए, तो यहाँ हमें लिखना पड़ेगा कि द्रव्यमान संख्या 56 जो कि लोहे की होती है, आयरन की होती है, उसकी प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा सर्वाधिक है। वोल्टता नियंत्रक के रूप में प्रयुक्त डायोड का नाम लिखिए। तो बच्चों वोल्टेज को नियंत्रित करने वाला डायोड है जेनर डायोड। ये प्रश्न बच्चों काफी बार पूछा गया है। तो वोल्टेज को नियंत्रित करने वाला डायोड जेनर डायोड होता है। अगला प्रश्न, विद्युत क्षेत्र रेखाओं के दो गुण लिखिए। बच्चों इसके 8-10 गुण किताब में दे रखे हैं, तो सबसे सरल गुण तो यही है कि ये विद्युत क्षेत्र रेखा हमेशा धनावेश से निकलकर और ऋणावेश पर समाप्त हो जाती हैं, ये काल्पनिक होती हैं, ये बंद लूप नहीं बनाती हैं। इस तरीके से हम इसके कोई भी दो गुण लिख सकते हैं। समविभव पृष्ठ की परिभाषा लिखिए। देखो बच्चों समविभव पृष्ठ, तो इसकी परिभाषा कई बार बोर्ड में पूछी भी गई है और इसे याद करने की ज़्यादा कोई आवश्यकता नहीं है। इसका जो प्रश्न है इसी में इसका आंसर देखो, पृष्ठ विभव और सम, मतलब विद्युत क्षेत्र में हम एक ऐसा पृष्ठ खींचे हैं यहां पर विभव का मान समान हो, पृष्ठ विभव सम, मतलब समविभव पृष्ठ। विद्युत क्षेत्र में खींचा गया एक ऐसा पृष्ठ जिसके प्रत्येक बिंदु पर विद्युत विभव का मान समान होता है, समविभव पृष्ठ कहलाता है। अगला प्रश्न है, कोई दो कार्बनिक यौगिक अर्धचालकों के नाम लिखिए। तो ये भी बच्चों बोर्ड में आ चुका है। तो एक तो होता है एंथ्रासीन, ये आपको इलेक्ट्रॉनिक्स वाले पार्ट में जो चौथे पार्ट है उसमें मिलेगा, और दूसरा होता है मादित थैलो सियानीस। ठीक है बच्चों, ये नाम आपको याद रखने हैं, इस तरीके के प्रश्न पूछे गए हैं। गाउस का नियम लिखिए बच्चों, ये तो आपको हंड्रेड परसेंट याद रखना है क्योंकि ये तो सबसे ज़्यादा आने वाला प्रश्न है। गाउस का नियम लिखिए, तो विद्युत क्षेत्र में किसी बंद पृष्ठ से निर्गत विद्युत फ्लक्स का मान उस पृष्ठ के अंदर घिरे कुल आवेश और निर्वात की विद्युतशीलता के अनुपात के बराबर होता है। अगला प्रश्न है, अवतल दर्पण के बिंब की दूरी, प्रतिबिंब की दूरी v और फोकस दूरी f में संबंध लिखिए। मतलब दर्पण सूत्र हमें लिखना है, तो एक बटे एफ बराबर एक बटे बी प्लस एक बटे यू. तो बच्चों ये आंसर आपको इस तरीके से सूत्र के रूप में लिख देना है, ठीक है। यहाँ पर इसने संबंध सिर्फ स्थापित किया है। छोटे छोटे प्रश्न बच्चों ये एक बार याद कर लेंगे तो बहुत कम टाइम में ये याद हो जाएंगे, क्योंकि परीक्षा के समय टाइम बहुत कम होता है। किसी नाभिक की त्रिज्या और द्रव्यमान संख्या के मध्य बच्चों संबंध लिखिए, तो ये होता है आर बराबर are not ए की घात एक बटा तीन। तो बच्चों नाभिक वाले पार्ट में ये आपको ये वाला सूत्र मिल जाता है, ठीक है बच्चों। अब देखेंगे अगला प्रश्न, निम्न में से एक दाता शुद्धि कौन सी है? तो बच्चों थोड़ा सा याद रखिए, जो पंच संयोजी शुद्धियां होती हैं वो तो दाता शुद्धियां होती हैं, और जो त्रिसंयोजी अशुद्धियां होती हैं वो ग्राही अशुद्धि होती हैं। पंच संयोजी अशुद्धियां कौन सी होती हैं? Nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony, bismuth. और त्रिसंयोजी होती हैं boron, aluminium, gallium, indium, thallium. तो इसमें देखना हमें दाता अशुद्धि, मतलब एक पंच संयोजी अशुद्धि कौन सी है? तो बोरॉन तो त्रिसंयोजी है, और एल्यूमिनियम है, और आर्सेनिक है। सॉरी एल्यूमिनियम नहीं है, एल्यूमिनियम तो ग्राही है, तो इसका आंसर हो जाएगा आर्सेनिक। अगला प्रश्न बच्चों कि दो बिंदु आवेशों के मध्य सुचालक माध्यम होने पर विद्युत बल का मान कितना होगा? तो बच्चों जो विद्युत बल होता है उसका सूत्र होता है एफ बराबर एक बटा four pi epsilon naught epsilon R Q one Q two upon R square. सुचालक माध्यम जो होता है, चालक जो होता है, उसका एप्सिलॉन आर का मान होता है बच्चों अनंत, और जब यहाँ अनंत रखेंगे तो पूरी संख्या को सॉल्व करेंगे तो बल का मान हो जाएगा जीरो। अगला है बच्चों प्रश्न नंबर चौबीस, दो भौतिक राशियां दे रखी हैं पी और क्यू। पी का मान है बच्चों पी बराबर चार ओम है और Q बराबर है 24 गुणा दस की घात माइनस आठ ओम इंटू मीटर। चालक की लंबाई एक चौथाई करने पर, मतलब पहले तार की लंबाई किसी की L होगी तब उसे L by four करने पर P और Q के नए मान क्या होंगे। तो बच्चों सबसे पहले तो यह समझना जरूरी P कौन है, तो, तो P का मान है 4 ओम, P प्रतिरोध है और हम जानते हैं कि प्रतिरोध जो होता है वो लंबाई के समानुपाती होता है। लंबाई अगर आधी कर देंगे तो प्रतिरोध आधा हो जाएगा और लंबाई चौथाई कर देंगे तो प्रतिरोध भी चौथा हो जाएगा। तो इसका जो नया मान होगा वो होगा 1 ओम। लेकिन जब हम Q के बारे में विचार करते हैं तो Q है 24 गुणा दस की घात माइनस आठ ओम इंटू मीटर, जो कि प्रतिरोधकता है और प्रतिरोधकता का मान पदार्थ की जो चालक तार की लंबाई है उस पर निर्भर नहीं करता है। तो इसका आंसर यही रहेगा। तो नए मान होंगे, P का नया मान हो जाएगा 1 ओम, लेकिन Q का मान वही रहेगा। अब बच्चों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 25, एक चल कुंडली धारा मापी को अमीटर में कैसे रूपांतरित करते हैं? तो बच्चों जब किसी धारा मापी के समांतर क्रम में, जब चल कुंडली धारा मापी के समांतर क्रम में हम एक अल्प प्रतिरोध जोड़ देते हैं, और इसका नाम भी होता है बच्चों संट प्रतिरोध, तो अल्प प्रतिरोध या संट प्रतिरोध जोड़ देते हैं तो वो धारा मापी है वो अमीटर में रूपांतरित हो जाती है। ठीक है बच्चों, और अगर वोल्ट मीटर बनाना है तो इसके श्रेणी क्रम में उच्च प्रतिरोध लगा देंगे। एक नेज अर्धचालक को एन प्रकार के अर्धचालक में परिवर्तित करने के लिए प्रयुक्त में की जाने वाली किन्हीं दो अशुद्धियों के नाम लिखिए। तो बच्चों कोई भी दो पंच संयोजी अशुद्धियों के नाम लिखिए, जैसे नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, आर्सेनिक है, एंटीमनी है, बिस्मथ, इनके नाम लिखने हैं बच्चों। यहाँ मैंने सूत्र लिखे हैं, आपको इनके नाम लिखनी है। अगला प्रश्न है डेविसन जर्मर प्रयोग का प्रायोगिक चित्र बनाइए। तो बच्चों ये चित्र आपको बना के देखना है। अगला प्रश्न है लेंस की क्षमता और फोकस दूरी में क्या संबंध होता है? तो बच्चों लेंस की जो क्षमता होती है वो फोकस दूरी के व्युत्क्रम के बराबर होती है, तो इनके अंदर ये संबंध होता है। अगला प्रश्न है, एक समान दर से चलने के लिए श्रृंखला अभिक्रिया के लिए न्यूट्रॉन गुणन गुणांक का मान कितना होना चाहिए? इसका मान होना चाहिए बच्चों, के का मान होना चाहिए एक। किसी धातु के लिए कार्य फलन से क्या तात्पर्य है? धातु की सतह में से इलेक्ट्रॉनों को बाहर निकालने के लिए जितनी न्यूनतम ऊर्जा की आवश्यकता होती है बच्चों, उसे ही कार्य फलन कहते हैं। दस की घात चार वोल्ट से त्वरित इलेक्ट्रॉन की डी ब्रॉगली तरंगदैर्घ्य ज्ञात कीजिए। बच्चों, इसका सूत्र होता है लैम्डा ई बराबर बारह पॉइंट सत्ताईस upon under root V, angstrom में इसका मान आएगा तो बारह पॉइंट सत्ताईस अंडर रूट दस की घात चार, दस की घात चार का रूट लेंगे दस की घात दो, और जब भाग लगाएंगे तो इसका आंसर आएगा जीरो पॉइंट एक दो दो सात एंगस्ट्रम। अगला प्रश्न, एलईडी बनाने के लिए कौन-कौन से पदार्थों का उपयोग किया जाता है बच्चों? तो उनके नाम लिखनी है। एक तो है गैलियम फास्फाइड जीएपी, एक जो एलईडी होती है वो गैलियम फास्फाइड नामक अर्धचालक से बनाई जाती है, और इससे बच्चों जो एलईडी बनाई जाती है उसका रंग होता है हरा। तो अगर कोई पूछे कि हरे रंग की एलईडी बनाने के लिए किस पदार्थ का उपयोग किया जाता है तो वह गैलियम फास्फाइड। और बच्चों दूसरा होता है गैलियम आर्सेनाइट फास्फाइड, इसका नाम लिख देंगे गैलियम आर्सेनाइट फास्फाइड, और इससे हम लाल रंग की एलईडी को बनाते हैं। तो एलईडी बनाने के लिए इन दो पदार्थों का उपयोग करते हैं। उस भौतिक राशि का नाम लिखिए जिसका मात्रक होता है जूल बटे कूलाम। तो बच्चों वो भौतिक राशि होती है विद्युत विभवांतर या विद्युत विभव, क्योंकि विद्युत विभव या विभवांतर का सूत्र होता है कार्य बटे आवेश, मतलब जूल बटे कूलाम। और ये राशि सदिश है कि अदिश है? तो विद्युत विभवांतर एक अदिश राशि है। अगला प्रश्न है कि मैग्नीशियम में विद्युत चालन को दर्शाने वाला बैंड संरचना का चित्र बनाइए। तो बच्चों मैग्नीशियम एक चालक है, तो चालक में क्या होता है बच्चों, जो संयोजी बैंड होते हैं और जो चालन बैंड होते हैं उनके बीच वर्जित ऊर्जा अंतराल शून्य हो जाता है और उनमें अतिव्यापन हो जाता है। तो, तो उसके लिए चित्र कैसा बनेगा बैंड सिद्धांत के अनुसार? इस तरीके से हम चित्र बना देंगे और वहां पर लिख देंगे। ये कौन सा बैंड है? चालन बैंड, और ये कौन है? संयोजी बैंड, और इनके बीच में क्या हो गया है? अतिव्यापन। और इस कंडीशन में वर्जित ऊर्जा अंतराल का मान कितना होता है? जीरो। तो इस तरीके का बच्चों बुक में चित्र दे रखा है, उसे हम बनाएंगे।
अगला प्रश्न है, निरोधी विभव को परिभाषित कीजिए। तो बच्चों संग्राहक प्लेट को दिया गया वह निश्चित न्यूनतम ऋणात्मक विभव जिस पर प्रकाश विद्युत धारा का मान शून्य हो जाता है, निरोधी विभव कहलाता है। और इसका जो ग्राफ पूछा गया है बच्चों, तो इसमें इस तरीके का एक ग्राफ बनेगा, इस तरीके का। तो निरोधी विभव और आवृत्ति के बीच ये ग्राफ होता है। अगला प्रश्न, समविभव पृष्ठ किसे कहते हैं? तो इसकी परिभाषा पहले ही बता चुका हूं मैं कि विद्युत क्षेत्र में खींचा गया एक ऐसा पृष्ठ जिसके प्रत्येक बिंदु पर विद्युत विभव का मान समान होता है। अगर कोई धनात्मक बिंदु आवेश है तो उसका समविभव पृष्ठ कैसे बनेगा? तो हमें एक धनात्मक बिंदु आवेश बनाना है और उसकी बनानी है विद्युत क्षेत्र रेखाएं। तो धनावेश की विद्युत क्षेत्र रेखाएं हमेशा धनावेश से दूर इनकी डायरेक्शन होती है। तो ये मान लीजिए मैंने एक धनात्मक बिंदु आवेश बना लिया और ये बना ली उसकी विद्युत क्षेत्र रेखाएं, लेकिन उसने पूछा है उसका समविभव पृष्ठ बनाइए, तो इसका समविभव पृष्ठ कैसा होता है बच्चों? गोलीय। तो इस तरीके से हम इनके समविभव पृष्ठ बना सकते हैं। तो ये इसका हो गया समविभव पृष्ठ। ये रेड वाला जो है वो इसका समविभव पृष्ठ है। तो इसमें दोनों आंसर आ जाते हैं कि समविभव पृष्ठ चित्र बनाइए तो रेड वाला बना देंगे, और अगर वो विद्युत क्षेत्र रेखा पूछे तो रेड वाला पोर्शन हटा देंगे। तो ये जो होता है वो होता है सम विभव पृष्ठ। सेल की टर्मिनल वोल्टता और विद्युत वाहक बल में क्या अंतर है? तो बच्चों जब सेल किसी परिपथ में आवेश को प्रवाहित करता है तो उसे एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल तक प्रवाहित करने में सेल के द्वारा जो कार्य किया जाता है, जो ऊर्जा खर्च की जाती है, उसे ही टर्मिनल वोल्टता कहते हैं। जबकि उसी एक कूलाम आवेश को संपूर्ण परिपथ में, एक कूलाम आवेश को संपूर्ण परिपथ में प्रवाहित करने के लिए सेल द्वारा जो कार्य किया जाता है उसे ही विद्युत वाहक बल कहते हैं। और हमेशा विद्युत वाहक बल का मान टर्मिनल वोल्टता से ज़्यादा होता है जब हम उससे, उसे डिस्चार्ज करते हैं, उससे लाइट लेते हैं। अड़तीस नंबर, फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम लिखिए। बच्चों फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम से हम धारा का मान, प्रेरित धारा का मान ज्ञात करते हैं। इसके अनुसार अगर हम दाएं हाथ की तर्जनी, मध्यमा और अंगूठे को इस प्रकार फैलाएं कि तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में हो और अंगूठा बल की दिशा में हो तो मध्यमा धारा की दिशा को बताती है। अगला प्रश्न है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना को परिभाषित कीजिए। तो बच्चों जब कोई प्रकाश की किरण जब कोई प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है और अगर वो क्रांतिक कोण से अधिक कोण पर आपतित हो रही है, जैसे कोई किरण है ये, ये सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही है, ये है सघन माध्यम और ये विरल माध्यम। तो जब कोई प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है और यदि आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से अधिक हो जाता है तो फिर वो विरल माध्यम में नहीं जाती है, वापस से सघन माध्यम में लौट आती है। इस घटना को पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर 40, प्राथमिक इंद्रधनुष और द्वितीय इंद्रधनुष के अंदर कितनी बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है? बच्चों प्राथमिक इंद्रधनुष में एक बार और द्वितीयक इंद्रधनुष में दो बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। अगला प्रश्न है, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण की परिभाषा लिखिए। तो विद्युत द्विध्रुव के किसी एक आवेश के परिमाण और उन दोनों आवेशों के बीच की न्यूनतम दूरी विस्थापन कह सकते हैं के गुणनफल को विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण कहते हैं। किसी एकल आवेश के लिए समव्यय प्रश्न आइए, तो बच्चों ये ऊपर हमने बना रखा है। अगला प्रश्न, एक आवेश क्यू चुंबकीय क्षेत्र में, एक आवेश क्यू चुंबकीय क्षेत्र बी में लंबवत दिशा में वी वेग से प्रवेश करता है तो इस पर आवेश पर लगने वाला बल कितना होगा? तो F बराबर Q B B sine theta. ठीक है बच्चों, और जब लंबवत प्रवेश कर रहा है तो थीटा का मान हो जाएगा 90 डिग्री, तो ये टोटल फोर्स लंबवत स्थिति में लगेगा F बराबर क्यू बी बी। तो जब कोई आवेश लंबवत प्रवेश करता है तो उस पर F बराबर क्यू बी बी बल लगता है। एंड गेट का तर्क प्रतीक बनाइए। तो बच्चों एंड गेट में क्या करना, जो एंड ए एंड डी, ये डी जो है बस उसी को बना देते हैं हम। ये बन गया डी और ये हो गया एंड गेट का संकेत। इसमें दो निवेशी और एक निर्गत होता है, ए और बी, ये दो निवेशी सिरे होते हैं और एक होता है निर्गत बाई। ग्राही अशुद्धि के दो उदाहरण लिखिए। तो बच्चों ग्राही अशुद्धियां कौन सी होती हैं? त्रिसंयोजी होती हैं, जैसे कि boron, aluminium, gallium, indium, thallium. अगला प्रश्न, धारा घनत्व का एसआई मात्रक लिए। तो बच्चों धारा घनत्व का सूत्र जे बराबर आई बटा ए, धारा बटे क्षेत्रफल। तो धारा का मात्रक होता है एम्पियर और क्षेत्रफल का होता है मीटर स्क्वायर। तो बच्चों अगला प्रश्न है 47 कि एक इलेक्ट्रॉन और एक अल्फा कण है और एक प्रोटॉन है, तीनों की गतिज ऊर्जाएं समान हैं तो इसमें से किसकी डी ब्रॉगली तरंगदैर्घ्य अधिकतम होगी? तो बच्चों हमें ऐसा सूत्र ढूंढना है डी ब्रॉगली तरंगदैर्घ्य का जिसमें गतिज ऊर्जा आती है। तो इसका सूत्र है लैम्डा बराबर एच अपॉन अंडर रूट दो एम के। ठीक है बच्चों, अब तीनों में क्या कह रहा है वो, तीनों की देखो एच समान है, गतिज ऊर्जा समान है, दो समान है, तो लैम्डा व्युत्क्रमानुपाती हो जाएगा अंडर रूट एम। अब किसकी तरंगदैर्घ्य अधिक होगी? तो तरंगदैर्घ्य जिसकी अधिक होगी जिसका द्रव्यमान कम है, तो जिसका द्रव्यमान कम होगा उसकी डी ब्रॉगली तरंगदैर्घ्य अधिक होगी। और इलेक्ट्रॉन अल्फा और प्रोटॉन में से किसके, किसका द्रव्यमान कम होता है बच्चों बताइए? तो इलेक्ट्रॉन का। तो इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कम होने से इसकी डी ब्रॉगली तरंगदैर्घ्य अधिक होगी। अगला प्रश्न है हाई-, हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का सिद्धांत। इस सिद्धांत के अनुसार किसी एक ही समय पर किसी कण की स्थिति और उसके संवेग का एक साथ शुद्धता से मापन संभव नहीं है। अगला प्रश्न, ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक संधि युक्तियां क्या होती हैं? तो बच्चों ये एक ऐसी युक्तियां होती हैं जिनमें आवेश वाहकों की उत्पत्ति फोटोन के द्वारा होती है। और किन्हीं दो ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक संधि युक्तियों के नाम लिखिए। तो बच्चों एक तो होते हैं फोटोसेल, दूसरे होते हैं सौर सेल और तीसरे होते हैं एलईडी। सौर सेल और तीसरे होते हैं इनमें एलईडी, प्रकाश उत्सर्जक डायोड। एलईडी का पूरा नाम होता है प्रकाश उत्सर्जक डायोड। अब प्रश्न नंबर बच्चों 50 देखेंगे। देखो बच्चों, दिए गए चित्र में उस युक्ति का नाम लिखिए जो एक्स है, इसका नाम बताना है। तो बच्चों देखो, निवेशी सिग्नल इस तरह का जा रहा है और इस तरह का हमें निर्गत सिग्नल प्राप्त हो रहा है। बच्चों ये कौन है? ये प्रत्यावर्ती धारा है और ये कौन है? दिष्ट धारा है। तो ऐसा उपकरण जो प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा बदल देता है उसे दिष्टकारी कहते हैं। तो जो युक्ति है वो कौन है बच्चों? दिष्टकारी है। प्रश्न नंबर जो 51 है उसमें कह रहा है कि निर-, नि-, नाभिकीय रिएक्टर में नियंत्रक छड़ों और शीतलक के कार्य लिखिए। बच्चों नियंत्रक छड़ें जो होती हैं वो नाभिकीय रिएक्टर में अभिक्रिया को नियंत्रित करती हैं। ये कैडमियम की बनी होती हैं, क्योंकि ये कैडमियम जो होता है न्यूट्रॉन का अच्छा अवशोषक होता है। जब न्यूट्रॉनों की संख्या बढ़ जाती है तो अभिक्रिया अनियंत्रित हो, हो जाती है। तो हम क्या करते हैं कि इन नियंत्रक छड़ों को उस रिएक्टर के अंदर प्रवेश करा देते हैं, जिससे वो न्यूट्रॉनों को अवशोषित कर लेता है और अभिक्रिया मंद हो जाती है। और अभिक्रिया जब हमें दोबारा चालू करनी होती है तो फिर हम इन नियंत्रक छड़ों को बाहर निकाल लेते हैं। और शीतलक क्या होता है बच्चों? भट्टी में जब अत्यधिक हीट या ऊष्मा उत्पन्न होती है उसे बाहर निकालने के लिए जिन पदार्थों का उपयोग किया जाता है उन्हें शीतलक कहते हैं।
शीतलक के रूप में पानी, भारी पानी, वायु आदि का उपयोग करते हैं। प्रश्न नंबर बावन, निम्न में से ग्राही अशुद्धि का नाम बताइए। तो बच्चों त्रिसंयोजी अशुद्धियां ग्राही अशुद्धि होती हैं, जो कि इसमें है गैलियम। जेनर डायोड का प्रतीक चिन्ह बनाइए। बच्चों सबसे पहले डायोड का प्रतीक चिन्ह का क्या होता है, देखो बच्चों इस तरीके से ये डायोड हो गया, और जेनर डायोड में क्या करना है, इसमें जेड बना देना है बस खाली, ये हो गया जेड, तो ये बन गया जेनर डायोड का प्रतीक चिन्ह। वी आई ग्राफ से प्रतिरोध का मान निकालना है। प्रतिरोध होता है आर बराबर बी बटे आई। यहां से यहां तक वोल्टेज कितना है, यहां से यहां तक वोल्टेज हो गया आठ, और यहां से यहां तक धारा कितनी है पॉइंट चार, इसका भाग लगाएंगे तो कितने का आएगा बच्चों, बीस ओम। अगला प्रश्न है, दो धातु की प्लेटों पी और क्यू के लिए अंतक विभव बी नॉट और आवृत्ति के बीच ग्राफ दर्शाया गया है, किस धातु के लिए दहली तरंगदैर्ध्य और कार्यफलन अधिक होगा? तो बच्चों कार्यफलन का सूत्र होता है फाई नॉट बराबर एच न्यू नॉट, और दहली तरंगदैर्ध्य का होता है सी अपॉन न्यू नॉट। ठीक है, अब बच्चों जैसा हम ग्राफ को से देख रहे हैं कि जब ग्राफ आवृत्ति को जिस अक्ष पर काटता है वो दहली आवृत्ति होती है, तो ये दहली आवृत्ति होगी पी की, और ये पॉइंट हो गया दहली आवृत्ति क्यू का। तो हम यहाँ देख रहे हैं कि पी की जो दहली आवृत्ति है वो कम है और क्यू की ज़्यादा है, तो जिसकी दहली आवृत्ति कम होगी उसकी तरंगदैर्ध्य ज़्यादा होगी, तो पी की तरंगदैर्ध्य ज़्यादा होगी और क्यू की तरंगदैर्ध्य कम होगी, और जिसकी आवृत्ति कम होगी उसका कार्यफलन कम होगा, तो फिर कार्य कार्यफलन पी का कम होगा और क्यू का ज़्यादा होगा। ठीक है बच्चों, इस तरीके से हम इसे करेंगे। अगला प्रश्न है कि निम्न चित्र में दो कुंडलियां ए बी और सी डी के बीच में एक छड़ एन एस को तीर की दिशा में चलाने पर किस कुंडली में प्रेरित धारा की दिशा बाईं ओर से देखने पर वामावर्त दिखाई देगी? बच्चों जब ये इधर साइड से देखेगा तो उसे या तो ये सिरा दिखाई देगा या ये सिरा दिखाई देगा। ठीक है बच्चों, तो जब एन और एस को सी के पास ले जाएंगे तो जब एस सिरे को सी के पास ले जाएंगे तो ये सिरा सी हो जाएगा, ये भी एस हो जाएगा, दक्षिण ध्रुव बनेगा, और बी सिरे से एन सिरा दूर जाएगा तो ये भी दक्षिण बनेगा, तो ये दक्षिण बनेगा तो ये बनेगा उत्तर। ठीक है बच्चों, जब ये सिरा उत्तरी ध्रुव बनेगा तो इसमें धारा की दिशा होगी वामावर्त।
और इसमें दक्षिणा, दक्षिण ध्रुव बनेगा तो इसमें होगी धारा दक्षिणावर्त। तो इधर से देखने पर इसे ये सिरे और ये सिरे दोनों ही दिखाई देंगे, तो धारा ए बी कुंडली में इसे दिखाई देगी। ए बी कुंडली में इसे इस साइड से देखने पर बांवर्त दिखाई देगी और सी डी कुंडली में इस साइड से देखने पर दक्षिणावर्त दिखाई देगी। अगला प्रश्न, चित्र में बच्चों जो, जो कार्बन प्रतिरोध के प्रश्न होते हैं ये भी काफी आते हैं। इसने पूछा कि जो पहली पट्टी है किस रंग की है, तो बच्चों पहली पट्टी का हमें सार्थक अंक प-, पहली पट्टी जो होती है वो सार्थक अंक को बताती है, पहली और दूसरी। और पहली पट्टी का सार्थक अंक दो है और दो सार्थक अंक होता है बच्चों लाल रंग का, तो पहली पट्टी इसमें लाल रंग की है। अगला प्रश्न है कि दस की घात नौ कूलाम बिंदु आवेश से एक मीटर की दूरी पर विद्युत विभव की गणना कीजिए। बच्चों सूत्र होता है बिंदु आवेश के कारण विद्युत विभव का सूत्र होता है बी बराबर के क्यू अपॉन आर. के का मान होता है नौ गुणा दस की घात नौ, क्यू का मान दे रखा है दस की घात माइनस नौ बटा एक, दस की घात नौ से नौ कैंसिल, तो इसका आंसर आएगा नौ वोल्ट। इस टाइप के बच्चों बिल्कुल छोटे छोटे प्रश्नों को आप बिल्कुल पक्का कर लें, ये गलत भी नहीं जाते हैं, हमेशा सही जाते हैं। दस सेंटीमीटर फोकस दूरी के अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या क्या होगी? तो बच्चों सूत्र होता है आर बराबर टू एफ, फोकस दूरी दे रखी है, वक्रता त्रिज्या पूछी है, तो दो की जगह दो, एफ की जगह दस, दो गुणा दस बराबर बीस मीटर। प्रश्न नंबर साठ, एक रेडियो एक्टिव तत्व का क्षय स्थिरांक जीरो पॉइंट छह नौ तीन प्रति मिनट है, तो उसकी अर्धायु काल और औसत आयु क्या होगी? तो बच्चों हमें लैम्डा दे रखा है छह नियतांक जीरो पॉइंट छह नौ तीन प्रति मिनट, तो इसकी अर्धायु काल का सूत्र बच्चों, अर्धायु का सूत्र, अर्ध आयु काल का सूत्र होता है टी बराबर जीरो पॉइंट छह नौ तीन अपॉन लैम्डा, तो जीरो पॉइंट छह नौ तीन अपॉन लैम्डा की वैल्यू भी इतनी है, तो इसका आंसर आएगा टी बराबर एक मिनट। और बच्चों जो माध्य आयु होती है टी एम, वो होती है एक बटा लैम्डा, तो इसका आंसर आएगा एक बटा जीरो पॉइंट छः नौ तीन, और जब एक में पॉइंट छः नौ तीन का भाग लगाएंगे तो इसका आंसर आएगा एक पॉइंट चार चार मिनट। अगला प्रश्न है बच्चों, चार सौ वोल्ट विभवांतर से त्वरित इलेक्ट्रॉन से संबंध डी ब्रॉगली तरंगदैर्घ्य ज्ञात कीजिए। बच्चों दोबारा से वही सूत्र आ गया, लैम्डा बराबर बारह पॉइंट सत्ताईस upon under root B angstrom में आएगा, तो बारह पॉइंट सत्ताईस बटा अंडर रूट चार सौ, और चार सौ का रूट होता है बच्चों बीस, और जब बीस का भाग लगाएंगे तो जीरो पॉइंट छः एक तीन मीटर।
अगला प्रश्न बच्चों, प्रश्न नंबर बासठ देखेंगे। X बराबर चार ओम है और Y बराबर अड़तालीस गुणा दस की घात माइनस आठ है। चालक की लंबाई को आधा करने पर x और y के मान पर क्या प्रभाव पड़ेंगे बच्चों? तो x देखेंगे, x प्रतिरोध है और प्रतिरोध लंबाई के समानुपाती होता है। अगर तार की लंबाई आधा कर देंगे तो प्रतिरोध भी आधा हो जाएगा, तो प्रतिरोध का जो नया मान होगा, x का नया मान होगा, वो आधा हो जाएगा दो ओम। लेकिन जो बाई है वो प्रतिरोधकता है और प्रतिरोधकता का मान तार की लंबाई पर निर्भर नहीं करता है, चाहे तार की लंबाई कितनी भी करें तो उसका मान इतना ही रहेगा। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न, दिए गए चित्रों में P पर उत्पन्न बिंदु P पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र सा क्रॉस और डॉट के रूप में लिखिए। तो बच्चों इस चित्र में ये एक तार है और ये एक तार है। जब तार के सीध में कोई पॉइंट होता है तो उसके कारण कोई भी चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न नहीं होता है। तो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा यहाँ पर इस अर्धवृत्त के कारण। तो बच्चों फ्लेमिंग के दाएं हाथ के अनुसार अगर हम अपने दाएं हाथ की उंगलियों को इस ओर मोड़ते हैं, दक्षिणावर्त मोड़ते हैं, तो अंगूठा अंदर की ओर आएगा, अंगूठे की डायरेक्शन अंदर की ओर आएगी, जो कि हमें चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताती है। और यदि हम अंगूठा को धारा की दिशा में करें और उंगलियों को पी पॉइंट की ओर खोलें तो हथेली पर डाला गया लंब हमें चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बताता है। तो यहाँ पर ये बाहर की ओर या डॉट के रूप में हम यहाँ पर लिख सकते हैं चुंबकीय क्षेत्र की दिशा। तो पहले का चुंबकीय क्षेत्र की डायरेक्शन होगी क्रॉस और दूसरे की होगी डॉट। प्रश्न नंबर चौंसठ, किसी धातु का कार्यफलन फाई नॉट बराबर छः पॉइंट छः तीन गुणा दस की घात माइनस उन्नीस जूल है, तो उसके लिए दहली आवृत्ति का मान ज्ञात कीजिए। तो फाई नॉट बराबर एच न्यू नॉट, अगर दहली आवृत्ति बढ़ेगी तो कार्यफलन भी बढ़ेगा, ठीक है बच्चों, याद रखना इसको। तो फाई नॉट न्यू नॉट बराबर phi naught upon H, phi naught का मान है छः पॉइंट छः तीन गुणा दस की घात माइनस उन्नीस, और एच होता है बच्चों प्लांक स्थिरांक लगभग उसका मान भी छः पॉइंट छः तीन या छः चार के आसपास ही होता है, गुणा दस की घात माइनस चौंतीस, और इसे ऊपर ले जाएंगे तो प्लस में हो जाएगा पंद्रह, और आवृत्ति का मान होता है हर्ट्ज। अगला प्रश्न है पैंसठ, अवक्षय परत की जो मोटाई दे रखी है डी बराबर जीरो पॉइंट पाँच माइक्रोन, माइक्रोन को माइक्रो मीटर बदलेंगे तो दस की घात माइनस छः मीटर हो जाएगा, और वहाँ पर जो अवरोधी विभव है उसका मान है जीरो पॉइंट आठ, तो हमें अवरोधी विद्युत क्षेत्र ज्ञात करना है। तो बच्चों अवरोधी विद्युत क्षेत्र या विद्युत क्षेत्र का सूत्र होता है ई बराबर बी अपॉन डी, तो बी की वैल्यू है जीरो पॉइंट आठ और डी का मान है जीरो पॉइंट पाँच गुणा दस की घात माइनस छः, दस की घात माइनस छः को ऊपर ले जाएंगे तो प्लस छः हो जाएगा, और इसका भाग लगाने के बाद इसका आंसर आएगा एक पॉइंट छः गुणा दस की घात छः वोल्ट अपॉन मीटर।
अगला प्रश्न है छियासठ, किसी परिपथ में जीरो पॉइंट पंद्रह में धारा पंद्रह में धारा पाँच एम्पियर से शून्य तक गिरती है, पॉइंट पंद्रह सेकंड है बच्चों, इस टाइम दे रखा है ये। तो प्रेरित विद्युत वाहक बल की गणना, विद्युत वाहक बल सौ वोल्ट है तो स्वप्रेरकत्व की गणना कीजिए बच्चों। सूत्र लगेगा यहाँ पर एल बराबर E upon delta I upon delta T, ठीक है बच्चों। तो कितने वोल्टेज हैं? सौ वोल्टेज। धारा में कितना परिवर्तन हो रहा है? पाँच एम्पियर से शून्य तक हो रही है, तो धारा में परिवर्तन हो जाएगा पाँच और टाइम लगेगा पॉइंट पंद्रह, तो इसका आंसर आएगा तीन। और स्वप्रेरकत्व का मात्रक होता है हेनरी। अगला प्रश्न है सिक्सटी सेवन, ये कम से कम बच्चों तीन या चार बार ये प्रश्न rajasthan board में पूछा गया है। तो जब विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र और प्रकाश का वेग मिल जाए तो इनमें एक ही संबंध होता है, बी बराबर विद्युत क्षेत्र अपॉन चुंबकीय क्षेत्र का अनुपात प्रकाश की चाल के बराबर होता है। और यहाँ पूछा गया है चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण, तो बी बराबर हो जाएगा विद्युत क्षेत्र बटे प्रकाश की चाल। विद्युत क्षेत्र का मान है तीन सौ और प्रकाश की चाल है तीन गुणा दस की घात आठ, तो ये हो जाएगा सौ, दस की घात आठ को ऊपर ले आएंगे तो माइनस आठ, तो इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा दस की घात माइनस छः और टेस्ला। अगला प्रश्न है बच्चों कि दस फेरों वाली एक कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स जीरो पॉइंट एक सेकंड में जीरो पॉइंट आठ वेबर से घटकर जीरो पॉइंट दो वेबर रह जाता है। कुंडली के सिरों के मध्य प्रेरित विद्युत वाहक बल ज्ञात कीजिए। तो बच्चों फैराडे का जो दूसरा नियम है कि किसी कुंडली से जब फ्लक्स के मान में परिवर्तन होता है तो किसी कुंडली में उत्पन्न जो प्रेरित विद्युत वाहक बल होता है वो फ्लक्स में परिवर्तन की दर के समानुपाती होता है, और उसमें एन फेरे हैं तो एन से गुणा कर देंगे। तो कितने फेरे हैं इसमें? दस। फ्लक्स में कितना परिवर्तन हो रहा है? पॉइंट आठ से घटकर पॉइंट दो जाता है, मतलब परिवर्तन कितना हुआ? पॉइंट आठ माइनस पॉइंट दो मतलब जीरो पॉइंट छः, और टाइम लगा है पॉइंट एक सेकंड, तो टाइम लगा पॉइंट एक, पॉइंट से पॉइंट कैंसिल, तो इसका आंसर आएगा साठ वोल्ट। अगला प्रश्न है बच्चों सिक्सटी नाइन, दस सेंटीमीटर त्रिज्या दे रखी है, एक हज़ार फेरे हैं और जीरो पॉइंट एक एम्पियर धारा, तो टॉरॉयड के अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र का सूत्र होता है बी बराबर mu naught capital N upon two pi R into I. Mu naught का मान होता है फोर पाई गुणा दस की घात माइनस सात, फेरे हैं एक हज़ार और इसमें धारा प्रवाहित हो रही है जीरो पॉइंट एक ampere, two pi into R दस सेंटीमीटर, दस गुणा दस की घात माइनस दो मीटर। तो जब बच्चों इसे सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आएगा दो गुणा दस की घात माइनस चार टेस्ला।
अगला प्रश्न है बच्चों, एक तार का रेखीय आवेश घनत्व दो माइक्रोकूलाम है, हमें विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान उस बिंदु पर ज्ञात कीजिए जो तार से पाँच सेंटीमीटर दूरी पर है। तो बच्चों, एक आवेशित तार के कारण जो विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होता है किसी बिंदु पर, उसका सूत्र होता है ई बराबर टू के लैम्डा अपॉन are. दो की जगह दो लिखेंगे, के की जगह लिखेंगे नौ गुणा दस की घात नौ, लैम्डा दो माइक्रो, माइक्रो उठाना पड़ेगा यहाँ से, दो गुणा दस की घात माइनस छः, क्योंकि उसका मात्रक होता है कूलम बटे मीटर और दूरी है पाँच सेंटीमीटर, तो पाँच गुणा दस की घात माइनस दो, तो इसका आंसर आएगा सात पॉइंट दो गुणा दस की घात पाँच। अगला प्रश्न, और वोल्ट बटा मीटर। समान डी ब्रोगली तरंगदैर्ध्य की अल्फा कण और प्रोटॉन को त्वरित करने के लिए विद्युत विभव बी अल्फा और बी प्रोटॉन का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो बच्चों, जब डी ब्रोगली तरंगदैर्घ्य का सूत्र होता है लैम्डा बराबर एच अपॉन अंडर रूट दो एम क्यू बी। अगर हम अल्फा कण की बात करें तो अल्फा कण का जो द्रव्यमान होता है वो अल्फा कण का द्रव्यमान जो होता है वो प्रोटॉन का चार गुना होता है और जो आवेश होता है वो प्रोटॉन का दुगुना होता है। ठीक है, तो इस अनुसार अल्फा कण की जो तरंगदैर्ध्य होगी लैम्डा अल्फा वो हो जाएगी एच अपॉन अंडर रूट दो गुणा फोर एम पी गुणा दो Q P into B alpha. ठीक है, और प्रोटॉन की तरंगदैर्ध्य हो जाएगी लैम्डा पी बराबर एच अपॉन अंडर रूट दो एम पी क्यू पी और बी पी। ठीक है, प्रश्न के अनुसार दोनों तरंगदैर्ध्य बराबर हैं, तो इसे अगर मैं समीकरण एक मानूं और इसे दो माने तो इन दोनों को हम बराबर कर देंगे और इसे जब सॉल्व करेंगे बच्चों, पूरा टाइम नहीं है हमारे पास सॉल्व करने के लिए, तो बी प्रोटॉन और बी अल्फा का अनुपात आठ अनुपात एक हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर बहत्तर कि कोई तत्व है ए, उसमें से जब हीलियम परमाणु निकल गया तो मान लीजिए बच्चों जो ए तत्व है इसका परमाणु क्रमांक जेड है, इसकी द्रव्यमान संख्या ए है, और इसमें से जब helium two H E four बाहर निकल जाएगा तो जो नया तत्व बनेगा उसके परमाणु क्रमांक में दो की कमी होने से वो हो जाएगा जेड माइनस दो, और द्रव्यमान संख्या में चार की कमी होने से ये हो जाएगा ए माइनस चार। तो इस प्रकार जो बी बना है उसका जो परमाणु क्रमांक हो जाएगा वो दो कम हो जाएगा और द्रव्यमान संख्या में चार की कमी हो जाएगी। जब इसमें से दो ऋणात्मक बीटा कण बाहर निकल जाएंगे तो इसके परमाणु क्रमांक में दो की वृद्धि हो जाएगी, जिससे इसका परमाणु क्रमांक वापस से जेड हो जाएगा, लेकिन द्रव्यमान संख्या पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
तो ए माइनस चार रहेगी। तो बताइए कि ए और बी और सी में से समस्थानिक कौन है? तो बच्चों समस्थानिक वे होते हैं जिनका परमाणु क्रमांक समान होता है और द्रव्यमान संख्या अलग-अलग होती है। तो यहाँ जो प्रश्न है उसमें जो ए है और जो सी है उसका परमाणु क्रमांक समान है, तो समस्थानिक हो गए ए और सी। अगला प्रश्न है बच्चों, ये व्हीट स्टोन ब्रिज का इस टाइप का प्रश्न काफ़ी बार पूछा गया है। तो बच्चों जब आपने इसकी क्रियाविधि याद करी होगी तो जो यहाँ से ए से लेकर बी तक जो पॉइंट होता है, इस जो तार होता है ए से लेकर बी तक, इस तार का प्रतिरोध होता है पी, और बी से लेकर सी तक जो तार होता है ये इसका प्रतिरोध होता है क्यू, और बच्चों ये जगह होती है आर की और ये जगह होती है एस की। अब बच्चों ये करता क्या है, कहीं तो ये इस जगह अज्ञात प्रतिरोध लगा देता है, अगर यहाँ का प्रतिरोध पूछेगा तो हमें एस ज्ञात करना है और इस जगह का प्रतिरोध पूछेगा तो हमें आर ज्ञात करनी है। तो इसका सूत्र था एस बराबर सौ माइनस एल बटे एल गुणा आर. तो यहाँ बच्चों इसने एस दे रखा है, आर पूछा, ये गलती नहीं हो जाए। तो एस का मान है ग्यारह सौ, संतुलित लंबाई कितनी दे रखी है ये देखो बच्चों पैंतालीस, तो सौ माइनस पैंतालीस अपॉन पैंतालीस इंटू are. तो इसे हल करेंगे तो ग्यारह इंटू पैंतालीस अपॉन ये बटे में चला जाएगा पचपन बराबर आर, तो ग्यारह से पचपन कटेगा पाँच बार, पाँच नौ पैंतालीस, तो आर बराबर आ जाएगा नौ ओम। तो इस टाइप के बच्चों दो तीन बार प्रश्न सर्किट बनाकर दे देते हैं, याद रखना अगर यहाँ अज्ञात प्रतिरोध पूछे तो आर ज्ञात करना है और इस जगह अगर दे दे तो फिर एस ज्ञात करना है। अगले प्रश्न में पूछ रहा है कि पी और क्यू में से पहचानिए ये कौन कौन से द्वार हैं। तो पी में तो जो संकेत दे रखा है उसे देख के बताना है कि ये कौन सा द्वार है। तो बच्चों पी द्वार तो है एंड, ये तो एंड गेट का चित्र है, और जो सत्य सारणी है बच्चों ये है नॉर की, क्योंकि इसमें और प्लस not है। देखो जीरो में जीरो जोड़ेंगे तो जीरो आएगा, उल्टा करेंगे तो एक आएगा, जीरो में एक जोड़ेंगे तो एक आएगा, उल्टा करेंगे जीरो आएगा, एक में जीरो जोड़ेंगे तो एक आएगा, उल्टा करेंगे तो जीरो आएगा, और एक में एक जोड़ेंगे तो एक आएगा, उल्टा करेंगे तो जीरो आएगा। तो क्यू सारणी जो टेबल है वो नॉर की है। अब आते हैं बच्चों प्रश्न नंबर पचहत्तर पर। एक बिंदु आवेश दे रखा है चार गुणा दस की घात माइनस छह कूलम और उससे नौ गुणा दस की घात माइनस दो मीटर की दूरी पर विभव ज्ञात करना है। तो सूत्र है बी बराबर के क्यू अपॉन are. अब के का मान कितना है नौ गुणा दस की घात नौ, क्यू का मान कितना है चार गुणा दस की घात माइनस नौ अपॉन दूरी है नौ गुणा दस की घात माइनस दो। तो नौ से नौ कैंसिल, दस की घात नौ से दस की घात माइनस नौ कैंसिल, दस की घात माइनस दो ऊपर जाएगी तो दस की घात प्लस के दो हो जाएंगे, तो चार गुणा चार गुणा दस की घात दो बराबर चार सौ वोल्ट।
अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर 76। बच्चों पहले प्रश्न, पहला चित्र है, इसमें तार की लंबाई 2 सेंटीमीटर है और दूसरे में तार की लंबाई 4 सेंटीमीटर। लेकिन वो क्या कह रहा है कि दोनों चित्रों में जो एक ही धातु के दो चालक तारों की प्रतिरोधकता रो वन और रो टू है, तो रो वन और रो टू का अनुपात लिखिए बच्चों। चालक की जो प्रतिरोधकता होती है वो पदार्थ की प्रकृति पर और ताप पर निर्भर करती है, ठीक है। और यहाँ पर दोनों तारों के पदार्थ की प्रकृति एक ही है, इसलिए इनकी प्रतिरोधकता समान होगी और इनका अनुपात होगा एक अनुपात एक। अगला प्रश्न है 77, विभव प्रवणता किसे कहते हैं कि चाल, विभवमापी के तार की इकाई लंबाई पर विभव पतन को विभव प्रवणता कहते हैं। और अगला प्रश्न है किरचॉफ का संधि नियम लिखिए। तो किरचॉफ का संधि नियम किरचॉफ का पहला नियम होता है, इसके अनुसार किसी भी संधि पर मिलने वाली समस्त धाराओं का बीजगणितीय योग शून्य होता है। इस तरीके का बच्चों एक चित्र दिया जाता है, इसमें पूछा जाता है कि किसी धारा का मान ज्ञात कीजिए। तो देखो बच्चों ये ये संधि है, ये यहाँ पर हम लिख देते हैं कोई पी पॉइंट लिखकर ये कोई संधि है पी। यहाँ पर आने वाली धाराओं का योग जाने वाली धाराओं के बराबर होता है। तो बच्चों आने वाली धारा कौन है, 2 और 5, तो आने वाली धारा 2 है और 5 बराबर जाने वाली धारा देखो यहाँ से कितनी जा रही है 4 और कितनी जा रही है आई, तो आने वाली धाराओं का योग जाने वाली धारा के बराबर होता है। तो आने वाली धारा है 7 और जाने वाली है 4 प्लस आई, तो आई का मान निकालेंगे, आई बराबर 7 माइनस चार बराबर 3 एम्पियर। अगला प्रश्न बच्चों, विद्युत चुंबकीय प्रेरण में लेंज का नियम लिखिए। तो बच्चों विद्युत चुंबकीय प्रेरण की प्रत्येक अवस्था में प्रेरित विद्युत वाहक बल और प्रेरित विद्युत धारा की दिशा सदैव इस प्रकार होती है कि वह उन्हीं कारणों का विरोध करती है जिसके कारण इसकी उत्पत्ति हुई, यही लेंज का नियम है। अब बच्चों पूरब से पश्चिम दिशा में स्थित कोई 2 मीटर लंबा तार, 2 मीटर लंबा तार, क्षैतिज चालक तार और 0.3 गुणा दस की घात माइनस चार टेस्ला के पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के क्षैतिज घटक से लंबवत 5 मीटर पर सेकंड, तो लंबवत गिरना चाहिए, लंबवत 5 मीटर पर सेकंड की चाल से गिर रहा है, तार के सिरों पर उत्पन्न विद्युत वाहक बल कितना होगा? तो E बराबर बी एल बी। चुंबकीय क्षेत्र का मान है 0.3 गुणा दस की घात माइनस चार, तार की लंबाई है 2 मीटर, उसका वेग है 5, तो सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आएगा 3 गुणा दस की घात माइनस चार टेस्ला। अगला प्रश्न देखिए बच्चों, प्रश्न नंबर 81, किसी रेडियो एक्टिव तत्व की अर्धायु को परिभाषित कीजिए। तो बच्चों अर्धायु काल वह समय होता है जिसमें जो अविघटित परमाणुओं की संख्या है वो प्रारंभिक मान की आधी रह जाती है, और संबंध लिखना है, अर्धायु काल का निम्न के साथ संबंध लिखना है।
तो अर्धायु काल और छह नियतांक में क्या संबंध होता है? तो इसका संबंध होता है टी बराबर जीरो पॉइंट छः नौ तीन अपॉन लैम्डा। ठीक है बच्चों, और रेडियो एक्टिव तत्व की औसत आयु के साथ इसका संबंध होता है टी बराबर जीरो पॉइंट छः नौ तीन टी एम, क्योंकि देखो बच्चों टी एम बराबर क्या होता है, एक बटे लैम्डा। तो जब इस, इस वैल्यू को यहाँ रख देंगे तो ये संबंध आ जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तिरासी, दिष्टकरण किसे कहते हैं? प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में बदलने की क्रिया दिष्टकरण कहलाती है। पूर्ण तरंग दिष्टकारी का परपथ चित्र बच्चों बुक में देख के आपको बनाना है और आपको ये बताना है कि ये जो चित्र है, जो, अ, बैंड चित्र है, वो किस अर्धचालक का है। तो बच्चों देखो, इसमें जो अशुद्धि ऊर्जा स्तर है जो चालन बैंड के नज़दीक है, और ऐसी कंडीशन होती है दाता, ये जो ऊर्जा स्तर है वो दाता है, दाता मतलब यह एन प्रकार का अर्धचालक। ठीक है, अगर ये ऊर्जा स्तर संयोजी बैंड के ऊपर यहां पर होता तो फिर ये पी प्रकार का अर्धचालक होता। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चौरासी कि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर तार का प्रतिरोध एक्स ओम है, तो किस ताप पर उसका प्रतिरोध थ्री एक्स ओम हो जाएगा? तो बच्चों का सूत्र होता है इसका कि अल्फा बराबर R two minus R one upon R one into delta T. तो बच्चों शुरू शुरू में इसका प्रतिरोध था एक्स ओम और बाद में हो गया थ्री एक्स, तो are to मतलब अंतिम प्रतिरोध कितना हो गया थ्री एक्स, प्रारंभ में कितना था एक्स, तो थ्री एक्स माइनस एक्स बटे प्रारंभ में कितना है एक्स, और T two minus T one मतलब ताप में वृद्धि, डेल्टा टी मतलब T two minus T one. तो इसे बजड़ा करेंगे तो जो आएगा T two minus T one बराबर थ्री एक्स में से एक्स गया तो two x upon x alpha. T two निकालना है, टी वन का मान है जीरो प्रारंभ में, एक्स से एक्स कैंसिल, दो बटा जीरो पॉइंट चार गुणा दस की घात माइनस दो, माइनस दो को ऊपर ले जाएंगे, दो सौ, दो सौ अपॉन, अ, पॉइंट फोर, तो टी टू बराबर आ जाएगा पाँच सौ डिग्री सेंटीग्रेड। और लास्ट प्रश्न बच्चों 85 कि छायांकित क्षेत्र से विद्युत फ्लक्स का मान क्या है, इस छायांकित भाग में से फ्लक्स निकालना है। तो गाउस का नियम लगाएंगे, फाई बराबर बंद पृष्ठ के अंदर कुल आवेश बटे निर्वात की विद्युतशीलता। इसके अंदर कुल आवेश कितना बच्चों, दो माइक्रोकूलम में अगर हम एक माइनस एक माइक्रोकूलम जोड़ेंगे तो कुल हो जाएगा एक माइक्रोकूलम। तो कुल आवेश है एक गुणा दस की घात माइनस छः और एप्सिलॉन not का मान है आठ पॉइंट आठ पाँच गुणा दस की घात माइनस बारह। तो इसे सॉल्व करेंगे तो एक पॉइंट एक तीन गुणा दस की घात पंद्रह और फ्लक्स का मात्रक हो जाएगा वोल्ट इंटू मीटर। तो बच्चों इस प्रकार हमने बड़ी मेहनत से कई आपके लिए बोर्ड के प्रश्नों को इकट्ठा किया है। मुझे उम्मीद है कि इसमें से काफ़ी प्रश्न आने वाले एग्जाम में आएंगे ज़रूर। तो बच्चों चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। जैसे ही पेपर होगा physics का, जैसे ही पेपर ख़त्म होगा, आपको उसके एक घंटे के अंदर ही पूरी सॉल्यूशन के साथ बढ़िया अच्छी क्वालिटी में video मिलेगी। और केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी सभी के लिए, टेंथ क्लास सभी के लिए, 12th class video तैयार की जा रही है। तो लगातार चैनल को सब्सक्राइब करें, video like करें। Thank you students.